आज जो फेस मास्क आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, इसको मैं लास्ट एक हफ्ते से यूज़ कर रही हूँ और इसके जो रिज़ल्ट्स हैं वो आउटस्टैंडिंग हैं, अमेजिंग है। मतलब इतने सुपर्ब रिजल्ट और इतने फास्ट रिजल्ट शायद ही मैंने किसी रेमेडी के देखे होंगे कि पहली ही एप्लीकेशन में आपको पता चल जाएगा कि ये जो रेमेडी है ये कितनी पावरफुल है आपकी स्किन के लिए। अगर आपको झाइयाँ हैं, अगर आपको स्किन dryness का प्रॉब्लम है, अगर आपको डार्क स्पॉट की प्रॉब्लम है एंड अगर आपको पिंपल्स की भी प्रॉब्लम है, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, ये रेमेडी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। So hi everyone, welcome back to my channel and welcome back to another video. I hope आप सब अच्छे हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है तो thank you so much. जिस रेमेडी के बारे में मैं बात कर रही हूँ, सबसे पहली बात, इस रेमेडी को प्रिपेयर करना इतना आसान है, इसको आप हर दिन लगा सकते हो, पता है, हर दिन लगा सकते हो, कोई ज़्यादा खर्चा नहीं, कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं, कोई बहुत सारे इंग्रेडिएंट आपको नहीं चाहिए इस रेमेडी को बनाने के लिए। और इसके जो रिजल्ट्स है वो आपको you know day by day जैसे जैसे आप इसको यूज़ करते जाओगे, हर दिन आपको अपनी स्किन में फ़र्क नज़र आएगा इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद। मेरे को तो सिर्फ सात दिन हुए हैं इसको यूज़ करते हुए और मुझे इतने अमेजिंग रिजल्ट्स मिले हैं कि मैं बता नहीं सकती। बस मैं आपको ये बोल सकती हूँ कि यार एक बार यूज़ करना शुरू कर दो। तो आइए देख लेते हैं कि इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट हमको चाहिए और किस तरीके से हमको प्रिपेयर करना है। हम बात कर लेते हैं इंग्रेडिएंट की, और पहला जो इंग्रेडिएंट है वो आपके घर में I am sure हर घर में वो एवरीडे आता ही होगा। ऐसा कोई घर नहीं होगा जहाँ पे ये इंग्रेडिएंट अवेलेबल ना हो और ना आता हो डेली। तो क्या है वो इंग्रेडिएंट? जी हाँ, Raw milk, कच्चा दूध। अब बताओ, आता है कि नहीं आता है डेली आपके घर में दूध? आता है ना, चाय पीते हो ना, तो कच्चे दूध का प्रॉब्लम तो यहाँ सॉल्व हो गया, ठीक है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है हमारा वो है जायफल। I don't know जायफल के बारे में कितने लोग जानते हैं। जायफल जो है वो गरम मसाला फैमिली का एक इंग्रेडिएंट है एंड जो लेडीज़ हैं वो डेफिनेटली इस इंग्रेडिएंट के बारे में जानती होंगी, क्योंकि ये बिरयानी में, पुलाव में एंड बहुत सारी Recepies जो मतलब शाही टाइप रेसिपी होती है ना, उनमें तो ये डलता ही डलता है और उन Recepies का जो टेस्ट है वो कमाल का बना देता है। बट क्या आपको पता है कि ये आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छे से काम कर सकता है? अगर आपकी स्किन में स्पेशली झाइयाँ हैं और अगर आपको स्किन dryness का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, ग्लो नहीं है फेस में बिल्कुल भी, तो ये इंग्रेडिएंट आपकी स्किन के लिए मतलब रामबाण है, बिलीव मी, रामबाण है। तो आइए देख लेते हैं इसको प्रिपेयर कैसे करना है। प्रिपेयर करना बहुत ईजी है। तो सबसे पहले हमको जायफल का एक टेबल स्पून ले लेना है तो मैं आपको बता दूं, जायफल रॉ एंड पाउडर दोनों ही फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल है, बट मैं आपको प्रेफर करूंगी कि आप रॉ वाला जो जायफल होता है वो ले आएँ और अपने घर में मिक्सी में उसको खुद से बनाएं। और इस पर आपको कच्चा दूध डालना है। इसको अच्छे से आप आप मिक्स कर लेंगे एंड हमारा फेस पैक रेडी है। देखा ना, इतनी सिंपल remedy है और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो इतने सुपर्ब हैं, इतने अमेजिंग है कि ये तो आप जब यूज़ करोगे तभी आपको पता चलेगा। तो देर किस बात की है, ये फटाफट से इसको अप्लाई कर लेते हैं। अप्लाई करने से पहले मेक श्योर आपका जो फेस है वो क्लीन होना चाहिए एंड उसके बाद ही आप इस फेस पैक को अप्लाई करें अपनी स्किन में। एंड एक टिप्स मैं आपको और देना चाहूँगी, अगर आपको स्पेशली Pigmentation का प्रॉब्लम है और अगर स्किन dryness का प्रॉब्लम है तो आप सुबह शाम यानी कि दिन में दो बार अपने फेस पे कच्चा दूध ज़रूर लगाएं। बिलीव मी, आपकी जो you know dry हो गई है स्किन, बहुत ज़्यादा you know lines नज़र आती हैं, फाइन लाइंस नज़र आती हैं dryness की वजह से, वो रिड्यूस होना शुरू हो जाएंगी। एंड आपके स्किन में जो एक नेचुरल ग्लो आपको चाहिए, बिना किसी प्रोडक्ट को यूज़ किए एक नेचुरल ग्लो जो आप अगर चाहते हो ना, तो ये कच्चा दूध आपके स्किन में लेके आ सकता है। बिलीव मी, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं ये चीज़ करती हूँ तभी मैं आपको बता रही हूँ कि ये आपके स्किन को इतना सॉफ्ट और इतना ग्लोइंग बना देगा कि मैं आपको बता नहीं सकती। एंड बिलीव मी, मैं खुद भी अभी मेकअप पे नहीं बैठी हूँ, लाइक मेकअप की बात करूँ कि हाँ लिपस्टिक वगैरह तो लगाया है, बट कोई फाउंडेशन, कोई बीबी क्रीम मैंने नहीं यूज़ किया है। जस्ट मैंने मॉइस्चराइज़र एंड सनस्क्रीन लगाया हुआ है, that's it. And थोड़ा सा ब्लश ऑन मैंने अप्लाई किया हुआ है, लाइक कोई फाउंडेशन वगैरह मैंने कुछ नहीं यूज़ किया इस टाइम पे। And of course ring light वगैरह मैं कुछ नहीं यूज़ करती हूँ, नॉर्मल नेचुरल लाइट पे मैं अपनी वीडियो शूट करती हूँ। तो आप देख सकते हो मेरे फेस पे भी अच्छा खासा ग्लो आया हुआ है, dryness बिल्कुल कम्प्लीटली जा चुकी है। तो दाग धब्बों पे मत जाओ, एकदम रिड्यूस नहीं हो सकते हैं, किसी भी remedy से टाइम लगता है, लेकिन जो ग्लो आपको मिलेगा वो पहली एप्लीकेशन में मिल जाएगा। जो आपकी स्किन ड्राई हो चुकी है उसको ये पहली एप्लीकेशन में ही ठीक कर दो। ये तो हो गया अगर आपको झाइयाँ हैं, अगर आपको Pigmentation है, अगर आपको डार्क स्पॉट है और ड्राई स्किन है, ये पैक आपका आ, इन सब चीज़ों पे काम करेगा। लेकिन अगर आपको पिंपल्स हैं यानी कि एक्नेस हो रखे हैं, उस पर ये फेस मास्क काम नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा वो मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये गरम मसाले जो होते हैं ना उस फैमिली से आता है, तो डेफिनेटली इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है और गर्म चीज़ें हमारे acne को और बढ़ा देते हैं यानी कि नुकसान करते हैं। तो acne के लिए हम इसको किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं उसके लिए आपको एक अलग remedy प्रिपेयर करनी होगी। देख लेते हैं उसे कैसे प्रिपेयर करना है। तो उसको प्रिपेयर करने के लिए आपको सिंपली जायफल का एक टेबल स्पून पाउडर ले लेना है एंड उसको आपको दूध की जगह रोज़ वाटर से मिक्स करना है, क्योंकि रोज़ वाटर जो होता है वो आपके चेहरे को ठंडक पहुंचाता है, आपकी आंखों को ठंडक पहुंचाता है। आपने देखा होगा अगर आपकी आंखों में भी गर्मी हो गई है या जलन कर रही है तो आप रोज़ वाटर डालते हो और आपकी आंखों को एक अलग सुकून मिल जाता है और रेडनेस भी आपकी गायब हो जाती है। तो रोज़ वाटर से मिक्स करने का रीज़न बस इतना है, जो ये इंग्रेडिएंट की गर्मी है वो थोड़ी सी बैलेंस आउट हो जाए। एंड इस तरीके से आप अपने acne के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर झाइयाँ, डार्क स्पॉट या dryness का प्रॉब्लम है तो आप मिल्क के साथ इसको मिक्स करेंगे एंड अगर आपको पिंपल्स हैं, acne है तो आप इसे रोज़ वाटर के साथ मिक्स करेंगे, ठीक है। तो I hope आपको मैं एक्सप्लेन कर पाई हूँ अच्छे से, I hope आप लोग समझ पाए हों। सो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको ये रेमेडी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आप पहले इसको यूज़ करो, थर्टी डेज़ एटलीस्ट इसको यूज़ करो एंड then उसके बाद आप मुझे लिखो कमेंट में आके कि क्या कि आपको क्या रिजल्ट्स देखने को मिले हैं आपकी स्किन में, क्या चेंजेस देखने को मिले हैं आपकी स्किन में। And bye bye, take care.